तो स्वागत है दोस्तों फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल Fantasy Selector पर। हम यहाँ पर बात करें आज के बिग बैश लीग मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा एडिलेड स्ट्राइकर और साथ ही साथ दूसरी टीम है होबार्ट हरिकेन्स की। और इस मैच के अंदर एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ने तो अपना स्क्वाड अनाउंस किया है, जिसमें एक चेंज हुआ है कि हैरी नीलसन जो इनके विकेट कीपर थे उनको बाहर बिठा दिया है, स्क्वाड के बाहर कर दिया है। और एलेक्स कैरी जो कि पॉसिबली नंबर तीन या चार पर बैटिंग करते हुए दिखाई पड़ेंगे। एलेक्स कैरी की मैं बात करूं जो लेफ्ट हैंडेड बैटर है, विकेट कीपिंग भी करते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए, वो आपको यहाँ पर आज के इस मैच में खेलते हुए दिखाई पड़ेंगे। जबकि होबार्ट हरिकेन्स की जो टीम है इन्होंने अभी तक अपना स्क्वाड अनाउंस नहीं किया जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं, और उम्मीद है कि सेम स्क्वाड के साथ ये टीम जाएगी जो कि पिछले में, दो मैचेस में रही है। लेकिन अगर कोई चेंज होता है इनके स्क्वाड के अंदर जिसके संभावनाएं लगभग ना के बराबर हैं, तो उसका अपडेट आपको मैं टेलीग्राम के चैनल पर करूंगा। फिलहाल आगे बढ़ते हुए अगर हम बात करें तो अभी तक एडिलेड स्ट्राइकर की जो टीम है इसने छह मैच, टोटल सात मैचेस खेले हैं, एक बारिश में धुल गया। तो बाकी बचे जो छह मैचेस रहे हैं उसमें से केवल दो मैच ये टीम जीत पाई है, चार मैचेस हारी है। जबकि वहीं होबार्ट हरिकेन्स की बात करें तो इस टीम में भी सात मैचेस खेले हैं, लेकिन इन्होंने तीन जीत करके चार मैचेस हारे हैं। तो काफी हद तक स्थिति दोनों ही टीमों की लगभग एक ही जैसी है। वहां पर एक जीत होबार्ट हरिकेन्स के पास ज्यादा है, लेकिन आज के इस मैच में जो फेवर होगा वो हो सकता है एडिलेड के पास, चूंकि अपने होम ग्राउंड पर ये टीम आज का मैच खेलेगी एडिलेड ओवल एडिलेड के मैदान पर। तो दोनों टीमों का स्क्वाड कंपैरिजन करेंगे कि कौन सी टीम कितनी मजबूत है, उसके हिसाब से हम देखेंगे कि पिच रिपोर्ट जो कह रही है कौन कौन से प्लेयर हमारे टीम में आ सकते हैं, और सारे स्टैट्स को देखते हुए जो इनिंग वाइज एनालिसिस हम करेंगे वीडियो के अंदर कि दोनों टीमों के जो बैटर या बॉलर हैं वो पहली इनिंग में बेहतर खेलते हैं, सेकंड इनिंग में बेहतर खेलते हैं, और पिच रिपोर्ट जो कहती है उसको ध्यान में रखते हुए किस इनिंग के लिए और कौन सा प्लेयर, चाहे किसी भी फैंटेसी ऐप पर जाकर के आप टीम जब बनाना शुरू करेंगे, चाहे विकेट कीपर हो, बैटर हो, ऑलराउंडर या बॉलर, कौन सा ऑप्शन हमारे पास एक डिफरेंशियल प्लेयर ग्रुप में मौजूद है और कौन से प्लेयर ऐसे सेफ ऑप्शन हैं जिनको आप हटा भी सकते हैं। तो पूरे वीडियो के दौरान ये सारी एनालिसिस होगी, शुरू से अंत तक पूरा वीडियो जरूर देखिए। पंद्रह मिनट दे करके अपनी खुद की ग्रैंड लीग की टीम आप बना पाएंगे, विनिंग भी कर पाएंगे। बाकी नौ जनवरी को यह मैच है, सुबह दोपहर को या शाम को दो बज के दस मिनट पर भारत के समय के हिसाब से, लेकिन local time Adelaide Oval Adelaide के मैदान पर उस समय बजे होंगे शाम के सात बज के दस मिनट। तो एक रात वाला टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। और विकेट की बात करें तो एक अच्छी खासी बैटिंग विकेट यहां पर आपको देखने को मिलेगी, जहां पर थोड़ी सी इनिशियल हेल्प तो होती ही है ऑस्ट्रेलिया के अंदर पेसर्स के लिए। वेदर का जो अपडेट होगा वो आपको मैं टेलीग्राम पर ही दूंगा, चूंकि उस टाइम पर क्या कंडीशंस होंगी वो हम वहीं पर बताएंगे ताजा अपडेट्स के साथ। फिलहाल पिच वो है जो कहती है कि पहले फील्डिंग करना प्रेफर करिए, क्योंकि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा बैटिंग के लिए विकेट और भी अच्छी होती चली जाएगी, तो कोई भी टीम फील्डिंग करना ही प्रेफर करना चाहेगी। और जो रिजल्ट्स भी रहे हैं इस मैदान के ऊपर, जो तीन मैचेस इस सीजन में खेले जा चुके हैं, चार मैचेस इस सीजन के पहले के भी, यानी कि टोटल यहां पर मैं कवर कर रहा हूं अपने पिच रिपोर्ट में सात मैचेस को। और सिर्फ इस सीजन के पहले अगर हम बात कर लें तो जो सबसे पहला मैच हुआ था इस सीजन के अंदर सिडनी थंडर और एडिलेड स्ट्राइकर के बीच में, जहां पर सिडनी थंडर की टीम ने दो सौ रन बना दिए थे सात विकेट पर, और एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ने दो सौ पांच रन बना दिए चार विकेट पर, उस मैच को जीत लिया। और साफ साफ यहां पर आपको दिखाई पड़ेगा कि पांच विकेटें मिली थी पहली इनिंग में पेस को, जबकि सेकंड इनिंग में वही विकेटें हो गई केवल दो, और स्पिन को पहले इनिंग में मिली थी दो और सेकंड इनिंग में केवल एक, और 200 के दो सौ का स्कोर भी आसानी से चेंज हो गया। ना सिर्फ इस मैच में बल्कि जो दूसरा मैच हुआ वहां पर एक बार एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ने पहले बैटिंग की 205 रन बनाए चार विकेट पर, लेकिन ये स्कोर भी मेलबर्न स्टार जैसी टीम ने काफी आसानी से चेज कर लिया और 211 रन बना दिए तीन विकेट पर। और यहाँ पर कितनी विकेट पेस है स्पिन को मिली वो भी आपके सामने है। हालांकि जो लास्ट मैच हुआ और ये जो मैच था पर्थ स्कॉर्चर और एडिलेड स्ट्राइकर के बीच में, ये मैच क्या हुआ कि यूज्ड जो विकेट यूज किया जा चुका था अगले दोनों मैचेस में, पिछले दोनों मैचेस में उसी विकेट पर खेला गया। तो थोड़ी सी ये विकेट वेयर एंड टेयर यहाँ पर था, तो पहली इनिंग में बैटिंग उतना आसान यहाँ पर था नहीं। हालांकि तीन विकेटें यहाँ पर पेस को मिली, चार विकेटें स्पिन को मिली। आपको मैंने बताया भी कि इनिशियल हेल्प होती है पेसर्स के पास। और पहले इनिंग में पर्थ जैसी मजबूत टीम भी केवल एक सौ तिरपन रन बना पाई सात विकेट पर, और एडिलेड की टीम ने उसके बाद उसको चेज करते हुए एक सौ चौवन रन बना दिए एक विकेट पर और नौ विकेट के भारी अंतर से उस मैच को जीत लिया। तो अगर आप देखें तो एडिलेड स्ट्राइकर की टीम जो कि अभी तक के छह मैचेस जो कंप्लीट खेली हुई है उसमें से केवल दो मैच जीती है, वो दोनों मैचेस इन्होंने इसी अपने होम ग्राउंड के ऊपर जीते हैं, जो कि इन्होंने पिछले तीन मैचेस इस ग्राउंड पर खेले हैं। एक मैच हारी भी है, लेकिन बैटिंग सेकंड जिस टीम की यहाँ पर आज के इस मैच में होने वाली है वो काफी हद तक प्रॉफिटेबल रहेगी आज के इस मैच में जीतने या हारने के बेसिस पर। बाकी इसके पहले भी जो चार और मैचेस खेले जा चुके हैं उसके भी स्कोर कार्ड आपके सामने है। और पहले बैटिंग करते हुए टीमों ने पिछले तेरह में से पांच बार मैचेस जीते हैं, आठ बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती है, और इस बार के तो तीनों ही मैचेस अगर आप देखें तो बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ही जीती है जो इस सीजन में खेले गए हैं। टोटल इन सातों मैच में इकतीस विकेटें स्पिन को मिली है, उनतालीस पेस को। तो आप देख रहे हैं कि स्पिन भी गेम में बनी रहती है, सत्रह विकेटें पहली इनिंग में, चौदह सेकंड इनिंग में लेकर के, लेकिन जो पेस है उनतालीस में से अट्ठाईस विकेटें इन्होंने पहली इनिंग में ही ली है, ग्यारह ही विकेटें केवल मिली है सेकंड इनिंग में। तो सेकंड इनिंग में बैटिंग वैसे भी इजी हो जाती है और देख सकते हैं कि पहली इनिंग में फॉल ऑफ विकेट्स कितनी बड़ी मात्रा में अधिक हैं। तो ये पिच रिपोर्ट क्लियर कट आपको बताती है कि फील्डिंग करने वाली जो टीम होगी आज के इस मैच में पहले इनिंग में वो हद काफी हद तक जीतती हुई दिखाई पड़ रही है और उसी हिसाब से हमारी Final Team भी बनेगी, जो कि आपको मैं दूंगा कहां पर, अपने टेलीग्राम के चैनल पर। ये टेलीग्राम का चैनल है जिसको जाकर के आपको ज्वाइन करना है, लिंक इसका इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जो पिन किया हुआ कमेंट है इन दोनों जगहों पर मैंने दे रखा है। तो जाइए लिंक को क्लिक करके इस टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचिए और नीचे आपको एक ज्वाइन बटन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर उसको क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए। स्मॉल लीग की टीम आपको दूंगा ही, pitch report, weather update, playing eleven, toss का अपडेट, बैटिंग ऑर्डर, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। और इसके अलावा अगर कोई ऐसा इंपॉर्टेंट अपडेट होता है खास करके होबार्ट हरिकेन्स की तरफ से कि कोई स्क्वाड में चेंज है तो वो भी आपको वहां पर बता दूंगा। और छह ग्रैंड लीग की टीम अगर आपको लेनी है तो इस वीडियो पर सभी लोग लाइक करते रहिए, शेयर करिए वीडियो को ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग लाइक करें और एक हज़ार लाइक्स पूरे होते ही छह ग्रैंड लीग की टीम यहाँ पर आपको मैं दे दूंगा। फिलहाल आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे सबसे पहले स्क्वाड्स की, डिफरेंशियल प्लेयर्स की, कि कौन कौन से ऑप्शन हमारे पास ऐसे बेहतर अवेलेबल हैं जिनको लोग तो इग्नोर कर रहे हैं लेकिन हम लेके जा सकते हैं। लोग ज्यादातर जाते हैं परफॉर्मेंस के बेसिस पर। और अगर आप देखें एडिलेड स्ट्राइकर की टीम जिन्होंने एलेक्स कैरी को इंक्लूड किया है, हालांकि बैटिंग ऑर्डर जहां तक मुझे लगता है नंबर चार ही रहेगा, वो अलग बात है कि अगर ये डार्सी शॉट को बाहर कर दें या इनको नंबर चार पर लेकर के आए तो एलेक्स कैरी ओपन भी कर सकते हैं, नंबर तीन पर भी आ सकते हैं। तो ये इनका टॉप ऑर्डर के चार बैटर्स हैं, जिसमें से पिछले मैच में तीन ओवर मैथ्यू शॉर्ट ने किए थे और इसके अलावा एडम होजे आते हैं नंबर पांच पर, थॉमस के लिए नंबर छह पर, जेमी ओवरटन जिन्होंने पिछले मैच में तीन ओवर किए थे, पावर प्ले में इनको ट्राई नहीं किया गया था पिछले मैच में, विकेटें भी नहीं मिली थी और इन्होंने इनको अपनी टीम में हमने लिया भी नहीं था। पिछले मैच में इनके जहां पर हम लेकर गए थे लॉयड पॉप को, आपको हमने वीडियो में भी लॉयड पॉप के बारे में बताया था, बेहतरीन बॉलिंग की, दो विकेट लेकर के गए और शानदार परफॉर्मेंस रही। बाकी हेनरी थॉर्टन है, इन्होंने भी पिछले मैच में तीन ओवर किया, इस पिछले ही मैच में तीन ओवर डेविड पेन ने भी किया था, बाकी चार ओवर कैमरून बॉयस ने और यहाँ पर लॉयड पोप ने भी चार ओवर किए थे। तो इस तरह से बॉलिंग हुआ था नंबर ऑफ ओवर्स के बेसिस पर इन सभी बॉलर्स के द्वारा, जिसमें पावर प्ले के दौरान मैथ्यू शॉर्ट ने एक ओवर किया था, डेथ में भी एक ओवर आकर के किया था, बाकी पावर प्ले के अंदर ही डेविड पेन ने केवल एक ओवर किया, एक ओवर डेथ में किया। और बाकी अगर आप देखें तो Henry Thornton, Cameron Boyce, Lloyd Pope और जेमी ओवरटन सभी ने एक एक ओवर पिछले मैच में पावर प्ले के दौरान किया था। और डेथ ओवर के अंदर भी Henry Thornton, Jamie Overton, Cameron Boyce और यहाँ पर मैथ्यू शॉर्ट और डेविड पेन ने एक एक ओवर किया था। लेकिन एक जो बात ध्यान में रखने वाली है कि शायद सेकंड इनिंग की बॉलिंग में ये लोग वही करें, लेकिन पहली इनिंग की अगर बॉलिंग होती है तो थॉर्टन डेफिनेटली कम से कम एक से दो ओवर और इवन जेमी ओवरटन भी एक से दो ओवर आपको पावर प्ले में करते हुए दिखाई पड़ेंगे। तब शायद आपको स्पिनर्स उतने आपको बॉलिंग करते हुए खास करके कैमरून बॉयस आपको पावर प्ले में शायद देखने को ना मिले, क्योंकि डेविड पेन इनके पास है, हेनरी थॉर्टन है, ओवरटन है, बेहतरीन पावर प्ले के बॉलर्स जो कि इनिशियल स्विंग का फायदा उठा सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप देखें जो दूसरी टीम है होबार्ट हरिकेन्स की, उनके पास अगर आप देखें तो टॉप ऑर्डर है, बेन मैकडर्मट है, कैलेब जेवल है, मैकलिस्टर राइट है, सैम हेन है। ये टीम स्पिन उतना अच्छा जो कि नहीं खेलती, इस वजह से जो सामने वाली टीम है आज के इस मैच में जो खेलते हुए आपको देखने को मिल रही है या एडिलेड स्ट्राइकर की, तो मैथ्यू शॉर्ट वहां पर थोड़े बहुत ओवर्स आकर के कर सकते हैं इनिशियल ओवर्स में। और यहाँ पर प्लेयर सिलेक्शन हिसाब से देखें तो कैमरून बॉयस को लोग थोड़ा सा आज के इस मैच में इग्नोर करेंगे, लॉयड पॉप को तो सभी लोग लेकर के जाने वाले हैं पिछले मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पर, और चूंकि लॉयड पॉप को लेकर के जाएंगे तो जेमी ओवरटन को लोग इग्नोर करेंगे। तो सिलेक्शन परसेंटेज पर अगर आप देखें तो जेमी ओवरटन मेरे हिसाब से लॉयड पॉप से बेटर पिक आज के इस मैच में होंगे। लेकिन एक बार फिर से वही बात कि लॉयड पॉप एक ऐसे बॉलर है जो पावर प्ले में भी बॉलिंग करते हैं, सामने की टीम में स्पिनर्स उतने खेलने वाले उतने अच्छे बैटर्स हैं नहीं, तो लॉयड पॉप भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन कैमरून बॉयस ये भी इंपॉर्टेंट होंगे, इवन जेमी ओवरटन भी इंपॉर्टेंट होंगे, डेविड पेन और हेनरी थॉर्टन भी पहली इनिंग की बॉलिंग में खास करके। किसको इग्नोर कर सकते हैं, किसको लेना ही लेना है, तो पहली इनिंग की बॉलिंग है तो जेमी ओवरटन आपके टीम में होने चाहिए। सेकंड इनिंग की बॉलिंग है तो कैमरून बॉयस और लॉयड पोप में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं, दोनों को भी लेके जा सकते हैं। बाकी डेविड पेन ये तो रहने ही है, हेनरी थॉर्टन तो आपकी टीम में रहने ही है। और बैटिंग ऑर्डर में देखें तो डीआरसी शॉट भी लोग इग्नोर करेंगे इनको, लेकिन एक अच्छे डिफरेंशियल पिक होंगे बैटिंग सेकंड अगर ये टीम करती है सेकंड इनिंग की बैटिंग। बाकी क्रिस लिन तो रहेंगे ही जो कि बेहतरीन परफॉर्मेंस अभी तक रही है। बाकी एलेक्स कैरी भी एक मस्ट पिक होंगे आज के इस मैच में। बाकी एडम होजे और थॉमस के लिए दोनों ग्रैंड लीग के लिए बढ़िया पिक्स आज के इस मैच में हो सकते हैं। बाकी बेंच पर James Bazley, Brendan Doggett, Ben Manenti और वेस एगर हैं। बाई चांस अगर वेस एगर खेल जाते हैं प्लेइंग इलेवन के अंदर तो ये भी एक बेहतरीन डिफरेंशियल ऑप्शन आज के इस मैच में एडिलेड स्ट्राइकर की टीम की तरफ से हो सकते हैं।
आगे जो दूसरी team है होबार्ट हरिकेन्स की, जैसा मैंने आपको बताया कि इनका जो बैटिंग ऑर्डर है बेन मैकडर्मट है, कैलेब जेवल है, मैकलिस्टर राइट है, इसके बाद सैम हेन जो कि बढ़िया फॉर्म में वापस आ चुके हैं, इसके बाद कोरी एंडरसन जिन्होंने पिछले मैच में केवल एक ओवर किया था वो भी पावर प्ले के अंदर। इसके अलावा टिम डेविड ने भी एक ओवर की बॉलिंग की थी लास्ट मैच में, दो ओवर के थे निखिल चौधरी ने, हाफ सेंचुरी भी पिछले मैच में लगाई थी, काफी बढ़िया परफॉर्मर साबित हुए हैं अभी तक। बाकी क्रिस जॉर्डन, इन्होंने पूरे चार ओवर की बॉलिंग की थी, चार ही ओवर यहाँ पर बाकी के बॉलर्स ने भी किए थे जो आपको नीचे यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, चाहे वो राइली मेरेडिथ हो, पैडी डूली हो, नेथन एलिस और क्रिस जॉर्डन किए थे, मतलब करते हुए दिखाई पड़ेंगे आज के मैच में, चूंकि पिछले मैच पूरे ओवर्स तो नहीं हुए थे तो तीन तीन ओवर इन लोगों ने किए थे, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि चार ओवर पूरे आज के इस मैच में करेंगे अगर पूरे बीस ओवर की बॉलिंग हो, जिसमें पावर प्ले में भी अगर आप देखें तो छह बॉलर ट्राई किए थे पिछले मैच में इस team ने, होबार्ट हरिकेन्स ने, और डेथ ओवर्स में तो बॉलिंग इनकी हो नहीं पाई थी, जो कि स्कोर इनका काफी आसानी से चेंज हो गया था। बाकी मेरेडिथ, जॉर्डन और एलिस ने अपने डेथ ओवर करने हैं आज के इस मैच में। और इस team की तरफ से भी अगर आप देखें तो निखिल चौधरी, अगर ये team होबार्ट हरिकेन्स की team पहले बैटिंग करती है तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, इवन सेकंड इनिंग की बैटिंग में भी ट्राई कर सकते हैं, चूंकि ऑफ स्पिन बॉलिंग भी करते हैं और ये कम से कम दो से तीन ओवर करते हुए दिखाई पड़ेंगे। और आज के इस मैच अगर पहले इनिंग की बैटिंग है तो आप इनको इग्नोर कर सकते हैं, हालांकि सिलेक्शन परसेंटेज जिनका काफी लो होने वाला है, मेरी team में भी रहेंगे, लेकिन सामने से मैथ्यू शॉर्ट भी बॉलिंग कर रहे हैं, तो इन इनमें से पहली इनिंग की अगर बैटिंग है इस, इस team की तो आप मैकलिस्टर राइट को ट्राई करिए पहली इनिंग की बैटिंग में, और सेकंड इनिंग की बैटिंग है तो आप कैलेब जेवल को ट्राई कर सकते हैं। दो ऐसे डिफरेंशियल ऑप्शन इस team के पास से मौजूद हैं। और बाकी अगर पहली इनिंग की ही बैटिंग है तो सैम हेन भी काफी इंपॉर्टेंट है, इवन सेकंड इनिंग की बैटिंग में भी आप इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी कोरी एंडरसन पहली इनिंग की बॉलिंग है तो उनको ट्राई करिए, चूंकि सेकंड इनिंग की बैटिंग में चेज करना होते काम आएंगे। और बाकी टिम डेविड भी एक डिफरेंशियल ऑप्शन ही होंगे, और जो चार ओवर के बॉलर है उसमें से आपको कम से कम क्रिस जॉर्डन, एलिस और राइली मेरेडिथ को तो team में रखना ही है। राइली मेरेडिथ मेरे हिसाब से बेटर पिक होंगे पहले इनिंग की बॉलिंग में, तो इस तरह से। और बाकी बेंच के नाम जो है वो अभी आप देख सकते हैं। मैथ्यू वेड के बारे में अभी तक कोई अपडेट है नहीं कि वो खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे। इनके बारे में यही बताया गया था team की तरफ से कि ये चूंकि 36 साल के हो चुके हैं तो हर मैच में अवेलेबल नहीं रहेंगे, जब वो चाहेंगे खेलेंगे और खेलेंगे तो ओपन करेंगे, नहीं चाहेंगे तो बेंच पर बाहर बैठेंगे। बाकी अगर कोई अपडेट आता है स्क्वाड के रिगार्डिंग तो आपको मैं कई बार बता चुका हूँ कि आपको मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। फिलहाल स्टैट्स आपके सामने है, इनिंग वाइज एनालिसिस आपके सामने है, प्लेयर का रिसेंट फॉर्म आपके सामने है, इन्होंने किया क्या इस टूर्नामेंट के अंदर वो आपको रिसेंट फॉर्म के अंदर यहाँ पर देखने को मिलेगा। मैथ्यू शॉर्ट लगातार शानदार फॉर्म में है, अगर आप देखें चले तो हर मैच में इन्होंने लगभग हाफ सेंचुरी लगाई है, बॉलिंग करते हुए विकेट चटकाए। डार्सी शॉर्ट लगातार अच्छा स्टार्ट ले रहे हैं, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे। क्रिस लिन तो बेहतरीन फॉर्म में है ही, दो टॉप स्कोरर इस team की तरफ से क्रिस लिन और मैथ्यू शॉर्ट रहे हैं। लेकिन इनकी जो कमजोरी थी वो आज के इसमें जो थोड़ी सी अच्छी होती हुई दिखाई पड़ रही, जो कि थी लो मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर की बैटिंग, जिसमें एलेक्स कैरी ऐड हो गए हैं, तो डेफिनेटली एक अच्छा यहाँ पर इनके पास एक अच्छा बैटर आ चुका है, तो रन से बनाते हुए दिखाई पड़ेगा। हालांकि ये भी बहुत अच्छे फॉर्म में है नहीं रिसेंट टाइम में। एडम होजे का भी वही हाल है, जेमी ओवरटन ने बॉलिंग अच्छी की है लास्ट मैच को छोड़ करके, बैटिंग भी कामयाबी से करते हुए दिखाई पड़े, तो पहली इनिंग की बॉलिंग में तो अच्छे पिक है। इसके अलावा थॉमस केली ने भी एक ही इनिंग खेली है उनतीस रन की। बाकी इसके अलावा हेनरी थॉर्टन ने दो मैच में तीन विकेट ली है। कैमरून बॉयज को उतनी विकेटें इस टूर्नामेंट में मिली नहीं है, पांच मैचेस खेल करके तीन विकेट। डेविड पेन की बात करें तो इन्होंने शानदार बॉलिंग की है, लगभग हर मैच में विकेट निकाला, एक मैच को छोड़ करके। लॉयड पोप पहली बार खेले पिछले मैच में, दो विकेट लेकर के गए, उसके पहले भी अच्छे फॉर्म में रहते हैं और बाकी नीचे जो बॉलर्स हैं उनका फॉर्म भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ इनिंग वाइज एनालिसिस आपके सामने है, जिसके बेसिस पर आप ये तय कर पाएंगे कि किस इनिंग के लिए कौन प्रेफर्ड है। लेकिन पिच रिपोर्ट को भी उसमें आपको नोटिस में रखना है, क्योंकि मैथ्यू शॉर्ट और डार्सी शॉर्ट को देखें तो मैथ्यू शॉर्ट सेकंड इनिंग में बेहतर बैटिंग करते हैं, डार्सी शॉर्ट की बैटिंग एवरेज दोनों ही इनिंग की शानदार है। वहीं चूंकि मैथ्यू शॉर्ट बॉलिंग भी कर रहे हैं काफी अच्छी फ्रीक्वेंसी में, तो वो देखें तो इनकी पहली इनिंग की बॉलिंग कहीं बेहतर है सेकंड इनिंग से। कहने का मतलब कि बैटिंग इनकी सेकंड इनिंग की और बॉलिंग इनकी पहली इनिंग की, तो कॉम्बिनेशन अच्छा बनता है। और जो बॉलिंग का आप देख रहे हैं, जैसे वहां पर 22 SR और सेकंड इनिंग में 33 SR लिखा हुआ है, उसका यह मतलब हो गया कि जब ये पहली इनिंग में बॉलिंग करते हैं तो उनको विकेट जल्दी मिलती है, केवल बाईसवीं गेंद पर ऑन एन एवरेज, और सेकंड इनिंग की बॉलिंग में तैंतीस गेंदें लग जाती हैं एक विकेट निकालने में। और ये विकेट भी जो है वो चेजिंग करने वाली टीम की बैटिंग को ज़्यादा फेवर करती है, तो वहां पर सेकंड इनिंग की बॉलिंग इनके उतने काम में आएगी भी नहीं, बैटिंग इनकी काम आएगी तब, बॉलिंग पहली इनिंग में इनकी काम आएगी। उसी तरह से एक दो एग्जांपल अगर मैं और लूँ तो जैसे एलेक्स कैरी है, पहली इनिंग में बेहतर खेलते हैं तीस के एवरेज से, सेकंड इनिंग में चौबीस का एवरेज है। क्रिस लिन का तो एक ही जैसा है, एडम होजे का भी एक ही जैसा है लगभग। जेमी ओवरटन का बॉलिंग स्ट्राइक रेट देखें तो सेकंड इनिंग का बेहतर है पहली इनिंग से, लेकिन मैं इनको प्रेफर करूंगा सिर्फ पहली इनिंग के अंदर, इस चूंकि हमको पिच रिपोर्ट को भी ध्यान में रखना होता है। बाकी थॉमस केली का देख लीजिए बैटिंग एवरेज। हेनरी थॉर्टन की हम बात करें एज ए बॉलर, तो पहले इनिंग में अठारहवीं गेंद पर इनको विकेटें मिलती हैं, लेकिन सेकंड इनिंग में देखिए केवल आठ गेंदें लगती हैं एक विकेट निकालने में। तो पहली इनिंग के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे आज के इस मैच में पिच को देखते हुए, और इनका जो स्ट्राइक रेट सेकंड इनिंग है उसको देखते हुए सेकंड इनिंग के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो एक यूनिवर्सल ऑप्शन। बाकी कैमरून बॉयस और डेविड पेन का भी आप देख सकते हैं, डेविड पेन का पहली इनिंग का बेहतर है, कैमरून बॉयस का सेकंड इनिंग का स्ट्राइक रेट बेहतर है, लॉयड पॉप का सेकंड इनिंग का बेहतर है। तो इसी तरह से उनको वहां पर आप प्रेफर कर सकते हो और बाकी खिलाड़ियों का भी आप जरूर देखिए। तो इसको अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो आगे आपको मैं होबार्ट की तरफ से भी बताऊंगा वही सेम चीजें, तो उसको उतना डिटेल में तो नहीं बताऊंगा, लेकिन आप ध्यान से सुनेंगे तो समझ जाएंगे। हेड टू हेड और वेन्यू के हिसाब से भी देखें तो मैथ्यू शॉर्ट के आंकड़े जबरदस्त हैं। डार्सी शॉर्ट तो पहली बार हेड टू हेड खेलेंगे, लेकिन इस मैदान पर खेल चुके काफी जबरदस्त आंकड़े इनके होम ग्राउंड एक तरह से। बाकी क्रिस लिन के आंकड़े भी हेड टू हेड वेन्यू दोनों जगहों पर कमाल के हैं। इसके अलावा एलेक्स कैरी के आंकड़े भी जबरदस्त हैं। तो टॉप ऑर्डर जो इनका है इस हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स के बेसिस पर एकदम टिक मार्क लेकर के जाते हैं तीन चारों के चारों प्लेयर, तो आपके टीम में तो रहेंगे। इसके अलावा एडम, लेकिन पहली इनिंग की बैटिंग है तो डार्सी शॉर्ट को वहां पर आप इग्नोर कर सकते हैं, इनको सिर्फ सेकंड इनिंग की बैटिंग में आप प्रेफर करिएगा। इसके अलावा एडम होजे हैं, जेमी ओवरटन है, जो कि उसमें से जेमी ओवरटन तो हेड टू हेड नहीं खेले, लेकिन मैदान पर तीन मैचेस खेला है, केवल दो ही विकेट है। इसके अलावा थॉमस के लिए भी कुछ खास आंकड़े नहीं है। हेनरी थॉर्टन के आंकड़े इस मैदान पर जबरदस्त हैं, आठ मैच में सोलह विकेटें, हेड टू हेड में दो में दो विकेटें, कैमरून बॉयज के छह हेड टू हेड मैच में आठ विकेटें, अट्ठारह मैच में बारह विकेटें इस मैदान पर। और ये भी ध्यान रखिए कि जो एडिलेड स्ट्राइकर की टीम है सामने होबार्ट हरिकेन्स की टीम है, आपको मैं बता चुका हूं कि स्पिन अच्छी वो टीम नहीं खेलती, तो कैमरून बॉयस, डेविड पेन और इवन यहाँ पर लॉयड पॉप, जो कि फिलहाल तो दो मैच में विकेट नहीं ले पाए हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आज के इस मैच में कैमरून बॉयस इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी वेन्यू पर नंबर अच्छे हैं, बेजली है, एगर है, डॉगेट और यहाँ पर बेन बेनेंटी, इनके भी सारे आंकड़े यहाँ पर आप देख सकते हैं हेड टू हेड वेन्यू के। आगे जो दूसरी टीम है वो है होबार्ट हरिकेन्स, उनके प्लेयर्स का भी रिसेंट फॉर्म और हेड करियर एनालिसिस पहली इनिंग का सेकंड इनिंग का आपके सामने है, जिसमें कुछ ऑप्शंस मैं बताऊं, जैसे मैकलिस्टर राइट हो गए। आपको मैंने क्या कहा था कि कैलेब जेवल सेकंड इनिंग की बैटिंग में आप इनको प्रेफर करिए, मैकलिस्टर राइट को आप पहली इनिंग की बैटिंग में भी प्रेफर कर सकते हैं, सेकंड इनिंग की बैटिंग में भी प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन प्रेफर करिएगा पहली इनिंग की बैटिंग में। और सेम आंकड़े भी वही चीज़ कहती है कि जो कैलेब जेवल है पहली इनिंग में 20 के एवरेज रन बनाते हैं, सेकंड इनिंग में 23 के एवरेज है, जो कि थोड़ा सा बेटर है। पिच भी ऐसी है कि इनको शायद सेकंड इनिंग में ज़्यादा रास आए, लेकिन अगर वही मैथ्यू वेड खेलते हैं प्लेइंग इलेवन के अंदर तब आप कैलेब जेवल को, मैकलिस्टर राइट को किसी को भी पिक कर सकते हैं किसी भी इनिंग में। और बाकी मैकलिस्टर राइट का सेकंड इनिंग, पहली इनिंग का बैटिंग एवरेज अब देखिए छत्तीस है, सेकंड इनिंग का बीस है, तो सेकंड इनिंग में उतना बेहतर खेलते नहीं। सैम हेन का दोनों इनिंग का शानदार है, पहली इनिंग का कहीं बेहतर है। उसी तरह से किसी बॉलर की अगर हम बात करें जैसे क्रिस जॉर्डन हो गए, अट्ठारह का स्ट्राइक रेट है पहली इनिंग का भी, अट्ठारह का स्ट्राइक रेट है सेकंड इनिंग का भी, तो दोनों इनिंग में लगभग एक ही जैसी बॉलिंग करते हैं। वहीं जैसे नेथन एलिस हो गए, पहली इनिंग में सोलहवीं गेंद पर विकेट मिल जाती है, सेकंड इनिंग में उन्नीस गेंदें लगती हैं। तो वो इनिंग वाइज एनालिसिस आपके सामने। बाकी फॉर्म देखें तो वेड एक मैच को छोड़ करके लगभग आउट ऑफ फॉर्म रहे थे। बेन मैकडर्मट ने लगभग अच्छी पारियां खेली जरूर हैं, बड़ी पारी का इंतजार है। कैलेब जेवल का भी वही हाल है। इसके अलावा मैकलिस्टर राइट ने पहले तीन मैचेस तो अच्छे खेले, अगले दो मैच में फ्लॉप हो गए। इसके अलावा सैम हेन की भी फॉर्म वापस आ चुकी है, हालांकि पिछले मैच में ये भी बिना खाता खोले आउट हुए थे। कोरी एंडरसन एक यूटिलिटी प्लेयर है, ग्रैंड लीग के लिए अच्छा ऑप्शन है, स्मॉल लीग के लिए डिफरेंशियल ऑप्शन जिनको रिस्क लेकर के आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी टिम डेविड भी कुछ खास करते हुए दिखाई नहीं पड़े, लेकिन निखिल चौधरी जितने भी मौके इनको मिले हैं शानदार परफॉर्मेंस इन्होंने लगातार की है। एक पचपन की पारी है, एक बत्तीस की पारी और एक और उनचास की पारी भी इन्होंने खेली थी, जिसमें हैरिस रऊफ को एक बड़ा कमाल का छक्का इन्होंने लगाया था। विकेटें भी लगभग हर मैच में जब बॉलिंग कर रहे हैं तो विकेटें भी निकाल रहे हैं, तो ये भी काफी सेफ ऑप्शन भी आप इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी क्रिस जॉर्डन ने भी विकेटें चटकाई है, पैडी डूली उतनी नहीं लेकिन फिर भी पांच मैच में पांच विकेटें हैं। बाकी नेथन एलिस के देखें तो पिछले पांच मैच में सात विकेटें हैं। और बाकी राइली मेरेडिथ जिनको पिछले तीन मैच में केवल एक ही विकेट मिला है, लेकिन इस विकेट पर पहले इनिंग की बॉलिंग में इंपॉर्टेंट है। और मिच ओवन और बिली स्टैनले का तो आप यहाँ पर देख ही पा रहे होंगे। आगे हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स भी हैं सेम होबार्ट हरिकेन्स की टीम का। यहाँ से अगर आप देखना चाहें तो इनके भी टॉप ऑर्डर के जो खिलाड़ी हैं, खास करके ये तीनों, मैथ्यू शॉर्ट हो गए, बेन मैकडर्मट हो गए, मैथ्यू वेड हो गए, बेन मैकडर्मट हो गए, कैलेब जेवल हो गए, आंकड़े तीनों के हेड टू हेड और वेन्यू दोनों जगहों पर काफी अच्छे हैं। कैलेब जेवल का थोड़ा सा वेन्यू पर खराब है, बाकी मैकलिस्टर राइट के आंकड़े थोड़े कमजोर दिखाई पड़ते हैं। हेड टू हेड और में तो बहुत ही कमजोर है, वेन्यू पर तो और भी खराब है। सैम हेन अभी ज़्यादा मैचेस खेले हैं नहीं, जब तो सैंपल साइज काफ़ी कम है। बाकी कोरी एंडरसन का है नहीं। टिम डेविड के आंकड़े काफ़ी अच्छे हैं, हालांकि इस समय अच्छे फॉर्म में है नहीं, लेकिन चूंकि एक से दो ओवर करते हैं, सामने एडिलेड स्ट्राइकर के टीम है, हालांकि एलेक्स कैरी के आने के बाद डार्सी शॉर्ट भी उसमें एक लेफ्ट हैंडेड बैटर हैं, तो शायद आपको पावर प्ले में भी बॉलिंग करते हुए दिखाई पड़े। इवन निखिल चौधरी भी। अब दोनों में से किसको ट्राई करना है वो आपके ऊपर है, लेकिन टिम डेविड को आप बताऊंगा कि एक बड़े अच्छे डिफरेंशियल ऑप्शन आज के इस मैच में हो सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो बॉलर्स हैं, बैटर्स हैं, सभी के आंकड़े आपके सामने हेड टू हेड वेन्यू की आप देख सकते हैं, बॉलिंग में भी और बैटिंग में भी, विकेटों के हिसाब से भी और रनों के हिसाब से भी। आगे टीम आ गई आपको सीधे सीधे, जिसमें बेन मैकडर्मट को मैंने वाइस कप्तान भी बना रखा है, विकेट कीपर को में तय भी किया है। फिलहाल मैं कैलेब जेवल और क्रिस लिंग के साथ जा रहा हूँ। बाकी चार हमारे होंगे यहाँ पर ऑलराउंडर्स और चार ही बॉलर्स। लेकिन एलेक्स कैरी का बैटिंग ऑर्डर देख करके मैं तय कर पाऊंगा। जैसे कैलेब ज्वेल को अगर नहीं लेना है तो मैं उनको अपनी टीम में ले सकता हूँ बेन मैकडर्मट के साथ ही, या डार्सी शॉर्ट अगर पहली इनिंग की वहां पर बैटिंग होती है डार्सी शॉर्ट की टीम की, तो डार्सी शॉर्ट हटेंगे और एलेक्स कैरी आ जाएंगे। तो यही एक चेंज हो सकता है, बाकी टीम लगभग वही रहने वाली है। लेकिन जो भी Final Team होगी टेलीग्राम पर आपको मैं दे दूंगा, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दे रखा है टेलीग्राम के चैनल का, उसको जाकर के ज्वाइन करिए। वीडियो शुरू से अंत तक पूरा देख करके टीम बना करके सेव कर लीजिए। बाकी वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है और वीडियो को शेयर करना है। वैसे करिए ना करिए, लेकिन वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहाँ पर करेंगे खत्म, चलते हैं।